हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ laddu gopal ji के लिए singhasan का एक वीडियो शेयर कर रही हूँ। एक्चुअली ये वीडियो मैंने जन्माष्टमी से पहले बनाया था, बट अपलोड करते करते मुझे इतना लेट हो गया। खैर छोड़ो। आ, तो यहाँ पर मैं singhasan का बेस बनाने के लिए मैंने एक वुडन ट्रे लिया था जिसके पीछे थ्री स्टिक्स लगे हुए हैं। अगर आपको इस टाइप का रेडी में कोई ट्रे नहीं मिलता तो आप खुद से भी ऐसा ट्रे लेके उसके पीछे स्टिक लगा सकते हैं। Then मैंने यहाँ पर ये कुछ आर्टिफिशियल फ्लावर्स और लीव्स लिए हुए हैं और ये singhasan पर नीचे लगाने के लिए मैंने एक फेल्ट शीट लिया हुआ है। उसके बाद ये मेरे पास कुछ लेसेस वगैरह पड़ी हुई थी, अगर मुझे इसमें से कुछ यूज़ आता है तो। और ये है हमारी सबसे क्यूटेस्ट चीज़, तो ये भी मैं अपने singhasan में यूज़ करने वाली हूँ। तो चलो singhasan बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने जो ट्रे था अपना singhasan का जो बेस बनने वाला है उस पर मैंने फेल्ट शीट को लगाया। आप इसकी जगह चाहें तो कोई फैब्रिक भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैंने अच्छी तरीके से फेविबॉन्ड की हेल्प से ये फेल्ट शीट को अच्छे से लगा लिया है। अभी जो है मेरा शीट थोड़ा सा छोटा था और साइड्स में जो है वो नहीं लग पाया, तो मैं इस पर ये लेस लगा रही हूँ। अगर मेरे पास ज़्यादा होता तो मैं साइड्स में भी इसको लगाती, उसके बाद में ये लेस लगाती, बट कोई नहीं, वो वैसे भी अच्छा लग रहा है। उसके बाद ये जो छोटे-छोटे बेल्स आते हैं ना, मैंने वो लिए हैं। उसके ऊपर मैंने ऐसे बॉल चेन को हैंग किया है और इसका हम हैंगिंग बनाने वाले हैं कुछ इस तरीके से। तो मैंने पांच बेल लिए हुए हैं। सेंटर में जो है मैं थोड़ा सा बड़ा वाला लगा रही हूँ और उसमें मैंने नीचे एक टेसल भी लगाया है और साइड्स में दो दो मैंने छोटे लिए हैं कुछ इस तरीके से। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक लेस लगाया है और फिर हम जो है इसको अलग-अलग तरीके के फ्लावर्स लगा करके डेकोरेट करेंगे। साइड्स में भी मैंने ये मेरे पास मिरर लेस था, मैंने इसको लगा लिया। एक्चुअली ना मेरे पास सामान थोड़ा सा कम था तो मैं थोड़ा जुगाड़ लगा रही थी कि कैसे कैसे इसको कवर करूँ मैं, अच्छा लगे वैसे। क्योंकि पता है क्या हुआ, ये जो स्टिक्स लगे हुए हैं ना, ये मैंने थोड़े अलग टाइप से लगाने को बोले थे वो शॉप वाले भैया को, बट उन्होंने थोड़ा अलग टाइप से लगा दी और मैं फ्लावर्स मेरे अकॉर्डिंग लेके आई थी। और फिर मैंने सोचा कि अभी रहने ही देती हूँ, कहाँ डबल से खुलवाऊँगी लगवाऊँगी, तो मैंने ऐसे ही रहने दिया इसको। पहले मैंने सोचा था कि मैं इसको पूरा एकदम फ्लावर्स से कवर कर दूँगी, बट फिर थोड़े फ्लावर्स कम दिखे तो मुझे लेसेस का यूज़ करना पड़ा। बट कोई नहीं, ये ऐसे भी अच्छा ही लगेगा। और तो मैं यहाँ पर जो है फ्लावर्स लगाने लगी हुई हूँ और बीच में जो है मैंने एकदम बड़ा वाला फ्लावर लगाया है और साइड्स में मुझे जैसे जैसे अच्छे लगते जा रहे थे, कलर कॉम्बिनेशन जिसका जैसा अच्छा लग रहा था मैं वैसे लगाती गई। और एक और चीज़ कि आप इसको आ, मतलब इन फ्लावर्स को जो है फेविबॉन्ड से बिल्कुल ना लगाएँ, जो ग्लूगन होता है उसी का यूज़ करके लगाएँ, उससे बहुत इजीली लग जाते हैं और बहुत अच्छे से लगते हैं। फेविबॉन्ड से भी अच्छे से लग जाते हैं बट उसको सूखने में थोड़ा सा टाइम लगता है, उतनी देर आपको इसको पकड़ के रखना पड़ेगा और मतलब बहुत प्रॉब्लम्स आते हैं, इसलिए आप इसको ग्लूगन से ही लगाएं। मेरे पास फ़िलहाल पता नहीं कहाँ पड़ा हुआ था, मिल नहीं रहा था, तो मैंने फेविबॉन्ड से ही लगा लिया। ठीक है, तो आपने देखे मैंने फ्लावर्स लगा दिए अच्छे से। नीचे ये मेरे पास कुछ लीव्स थे, उसका मैंने एक बंच बनाया, दो टाइप के लीव्स थे उनका मैंने बंच बनाया और इस तरीके से लगा दिए हैं। और यहाँ पर जो है मैं ये एक पतला सा लेस लगाने वाली हूँ। इधर मैंने ना पहले पेंसिल से लाइन खींच ली ताकि एकदम सीधी लग जाए। ठीक है, तो मैं वही फेविबॉन्ड की हेल्प से जो है ये लेस को लगा दूँगी अच्छे से। और हाँ, एक और बात कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं बहुत दिनों बाद वीडियोस लेकर के आती हूँ बट ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये जो दोनों छोटी छोटी क्यूट सी गायें थी मुझे बहुत क्यूट लग रही थी, तो अभी हम इनको लगाते हैं। और मुझे ना इस पूरे singhasan में सबसे सुंदर चीज़ अगर कुछ लगी तो वो यही लगी थी। तो मैंने ना नीचे की साइड दोनों साइड एक एक गाय लगा दी अच्छे से और उनके सेंटर में जो है एक फ्लावर लगा दिया। और अभी हमारा singhasan कुछ इस तरीके से दिख रहा है। ठीक है, उसके बाद जो है मैंने यहाँ पर आ, कुछ मिरर्स भी यूज़ किए हुए हैं, एक थोड़ा सा बड़े साइज़ का, एक थोड़ा सा छोटे साइज़ का है, तो उनको भी मैंने फेविबॉन्ड की हेल्प से अच्छे से लगा दिए हैं। और बस हमारा singhasan जो है वो बन करके एकदम रेडी हो गया है। और मैं ना singhasan कंप्लीट होने के बाद उसका उतने अच्छे से वीडियो नहीं ले पाई थी, बट जन्माष्टमी वाले दिन जब इस पर मेरे कान्हा जी बैठे हुए थे तो आप देख ही सकते हैं कि कितना सुंदर लग रहा था। और मैंने ना इस पे पीछे की साइड कुछ आर्टिफिशियल प्लांट्स भी रख दिए थे, तो उसके बाद तो ये और भी अच्छा लग रहा था। आप लोगों को कैसा लगा ये singhasan का वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और मेरे कान्हा जी कैसे लग रहे हैं वो भी बताना।
तो चलो मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में। और जाते जाते जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय श्री कृष्णा।